नमस्कार आज के ध्यान के सत्र में हम सोहं ध्यान करने का अभ्यास करेंगे रदय में स्थित्र सूर्य चक्र में विशुत्त ब्रह्म्भतेज के दर्शन करने की विधी आज हम अभ्यास में करेंगे मेरुदंड गर्दन दोहों को सटिक रखते हुए स्वाभाविक सासु के साथ कुछ समय जुड़े रहना है प्रकृती में हर उत्पत्ती में एक ध्वनी है चाहे वो हमें सुनाई दे या ना सुनाई दे हमारी सासों में भी एक ध्वनी है सो हम जो उसी ब्रह्माण्ड या ध्वनी का एक रूप है सो हम इस ध्यान साथना में अपनी श्वाशों पर ध्यान देना है जब हम अपनी श्वाशों पर ध्यान के इंद्रित करते हैं तो हमें अनुभाव होता है कि हम श्वाश को जब भीतर लेते हैं उस समय सो अक्षर की ध्वनी होती है जब वायू का आदान प्रदान हमारे फेफडों के कोशों के बीच में हो रहा हो तब अ की ध्वनी होती है वायू के निकलते समय हम की ध्वनी होती है हम जब वायू की ध्वनी होती है जैसे जैसे ध्यान गहरा होता जाता है सोहम की ध्वनी स्पष्ट रूप से श्वाशों में सुनाई देने लगती है जब नासी का द्वारा श्वास भीतर प्रवेश करने लगे तो सुक्ष्म करनेंद्रियों को सजक करते हुए सो की सुक्ष्मा ध्वनी को सुने इस प्रकार स्वाभाविक सांस जब शन के लिए भीतर रुके तब ओ की ध्वनी को सुने और श्वास निकलते समय हम की ध्वनी को अनुभाव करे इस ध्वनी को सुनने की जो साधना है इस सोहम साधना को कुछ समय हम निरंतर करते रहेंगे क्वास प्रकार दोने को कि अनुगम प्रकारावा निकलते सजब करेंगे प्रकारों मिल्ड़ की जकलतान जब शन के लिए रहेंगे जैसे जैसे ध्यान गहरा होता चाता है सोहम की ध्वनी स्पष्ट रूप से सुनाई देने लगती है जैसे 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 लगती है श्वांस लेते हैं तो वायू प्रवेश के साथ साथ सोव अक्षर की सुक्ष्म ध्वनी ख्षण के लिए सांस जब ठहरती है तब अ की विरान ध्वनी और जब श्वांस बहार निकलती है तो हां की विश्राम की ध्वनी इन तीनों ध्वनियों पर ध्यान किंद्रित करना है कुछ समय इस सोहम ध्यान का अभ्यास करते रहे करते जब है श्वनी अब मन को रदय स्थित सूर्य चक्र के प्रकाश बिंदु में परमात्मा के उर्जा रूप की धारणा कीजिए आरंब में उस रदय चक्र स्थित बिंदु को सो ध्वनी के समय ब्रह्म माना जाता है और पीछे उसे के हम धारणा में जीव भावना हो जाती है इस भाव परिवर्तन के लिए औ का अवकाश काल रखा गया है सो हम साधना धीरे धीरे समाधी में रुपांतरित होने लगेगे कर अवकाश के लिए बावना है झाल झाल सोहम शब्द अब सांसों में ढल जाएगा में झाल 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 मेता एका थे बाम झाल धीरे धीरे हम इसे सुन नहीं पाएंगे, केवल अनुभाव कर पाएंगे कर दूद कर दो ऑकेन। सूहम को सुनने के स्थान पर अब हम अनुभाव करने लगे है कि अब हम अनुभाप आढा करने लगे है श्यकल एक det करना अनुभापर करने करती है लगे हम खाया है सोहम सासू में ढल गया और सहज उपलब्द हो गया और सहज उपलब्द हो गया जब मन को तुप्ति का अनुभव हो जाए तब ध्यान से आप बहार आ सकते हैं